इसका बहुत-बहुत स्वागत, बहुत-बहुत अगननन, हम अब तीन दन के लिए कुछ हटके जीने जा रहे हैं जिस तरह से जीते हैं, आज कुछ इनर्णे करते हैं कि हम हटके जी हैं थोड़ी से, दुनियादारी के लिए बेहुसी जरूरी है, सारे फिल बेहुसी में होते हैं, बड़ भुसकल है, उसमें तबी का बार किसी को खूस में दुनियादारी में जीना पड़ता है, अधिक तर तो बेहुसी में होते हैं, अब हम तीन दन को यहां एकटे हुए हैं, इसका हमें, आपकी मर्जी है ना हमारी मर्जी ना आपकी मर्जी अस्तित कुछ होना चाहता है इसके हमें खटा किया है यह एक आपकी तरफ देखो ना मेरी तरफ देखो जीवन में बहुत संजोग आते हैं, लेकिन उनका सदव्योग नहीं हो पाता बस। परमात्मा गुरुपी कृपा जीवन में बहुत सारे संजोग देती हैं, इस तरह है कि आज भी वो हम और आपके बीच में खटा हुआ है, लेकिन उसका हमें सदव्योग अभी बड़े मजे से करना है, बहुत मजे से, उस सब पूंपा हुए। यानि अभी तरह जो जिन्दगी जी थी, आज हम पुछ जिन्दगी को बहुत अलग अंदाज में जीना सुरू करें। तो उसके लिए दो-तिन बात हैं समझनी हैं, कि उर्जा जो है, जो हमारे अंदर उर्जा है। कायदे से अगर देखें तो हम उर्जा ही हैं। नामरुप को हटा दो जो भ्रुना है। अगर सच पूछो तो आप एक उर्जा है। तो तीन में हम यहां रहेंगे, हम ब्यक्ति नहीं मानें अपने को। यह भूल जाए सब, कोई हम ब्यक्ति नहीं है। आप ऐसे जी हो जैसे एक उर्जा है, और सत्य यही एए। की आप एक उर्जा है एक उर्जा का आयाम का आयाम लाज आा है इस रूप में॥ तो जो आयम लिया है उससे हम थोड़े आइंटिफाइड हो गए हैं ज्यादा बड़ी बात नहीं हुए बहुत बड़ी भूल कर भी हो हमने ऐसा भी मीन हुआ है सर्फ हमने अपना केंडर खो दिया उस खेंडर की बज़े से हम संसार में कहीं टिकना चाहते हैं कहीं केंडर ढूरना चाहते हैं किसी केंडर पर पहुंचना चाहते हैं और संसार में कोई केंडर आपका है कोई उपाय में केंडर आपके भीतर है तो उस केंदर को थोड़ा सा समझने के लिए हम यहाँ एखटे हो गये और किसी बात को एखटे नहीं हो गये हम उस केंदर में आ जाएं ना तो देखो अगर तुम आत्मा की बात करोंगे तो हुआई होगी पर मात्मा भी करोंगी तो बिलकुल हवाई होगी तो उसरों बात्चीत होके रह जाईगी, जब आप केंडर में ही नहीं हैं, तो फिर जो भी चीज आप सोचोगे, उसका कोई मुल नहीं होगा, और हमारी यही पिला है, कि हमारी जिन्दगी में हम जो भी करते हैं, जो भी सोचते हैं, वो आखरी में एक थकान से ज़्यादा नहीं है, एक थकान बिखे जाती है, फिर हम बदलते हैं, फिर उपाय करते हैं, और अंद तो थकान में जाता हैं, सब थक रहे हैं। एक जो के आपकी पतन आपके हात में नहीं है। जहां हवा सहलती हैं जलाती है, किसी पेड से उलगती है। कभी आपकाश कर दागा तो नीचा दर जाती है। कभी कुछ हवाइअ से दागा है। सूत्र ये कहता है कि हम जब गर्म में थे हमारी मा के गर्म में थे हमारी मां हमारा केंडर थी जब हम गर्म में थे सारा डवलम्मेंट केंडर से हो रहा था हम से नहीं हो रहा था क्योंकि मा केंडर में थी और हम् Blairton थी क्योंकि केंडर था हुरा आप मा के गर्म से जो हुं बाहर आए तो सनल कर दो होao जो जरूरी था उसका छूटना आवश्यत था अभी आपको पता हो या ना हो आप परमात्मा के गर्म में इस वक्त हम सब परमात्मा के गर्म में क्योंकि बिना गर्म के तो कुछ होता ही नहीं जितना डब्लम्मेंट होता है जो भी कुछ हो रहा है वो सब गर्म में ही हो रहा है तो जब हम बच्चे थे तो मा के गर्म में थे और मा से हमारा सर्मन जब हम बाहर आ गए तो छुट लिया और हम बिना केंदर के हो गए एसा हम मान रहे हैं कि हम बिना केंद्र के हो गए एसा मान रहे हैं ऐसा है नहीं मज़ेदार बात देखो सर्क ऐसी मानता है क्योंकि तुम से तुमारी मा का केंद्र छूट गया वो बोद्पूर नहीं छूटा जट्के से छूट गया जब तुम नहीं हो समाला तो केंद्र भीहिं दोड़ रहे हुआ अपने को पा रहे हो अब सच ये है कि आप परमात्मा के दर्ण में हैं लेकिन परमात्मा और हमारे साथ केंद्र का जो जुड़ाव है उसका हमें बोद्ध नहीं हो रहा है तो जिस केंद्र से हम छूटे थे जिस जगह से हम जुड़े थे मा से अगर हम उसी जगह से जुड़ जाएं परमात्मा से आप इंद्रियों से नहीं जो सकते इंद्रियों से आप संसार से जुड़ेंगे आपके अंदर जो जहां से आप मा से छूटे थे वो है आपकी नाभी जहां से आप मा से छूट गए थे और इधर आ गए थे आज भी आपको पता हो या ना हो आप परमात्मा से जो यह है नाभी से अभी भी जुड़े है अगर आप परमात्मा से जुड़े नहीं, क्यों बात तो पूरी की पूरी उपलग्ध है, हम ढूड़ रहें परमात्मा को, हम भटक रहें, जे बिदमना हैं, बहुत सा हैं, क्योंकि हम उसमें ही बेठे हुए, उस दर्म में हैं, लेकिन हम निश्चिंत क्यों नहीं हो पा रहे हैं, मां के डर्म में थे तो, बड़े निश्चिंत थे, अब हम बिलकुर निश्चित नहीं हैं, उसका कारण है, कि हम केंदर के परती बहुत पूर नहीं हैं, तो बड़ी छोटी सी बिदी से सुरू करेंगी, जिससे आप इन तीन दुनों में ऐसा अन्भब करोगे, कि आप आपके केंदर से जुड़ गयें, या परमातमा से जुड़ गयें, एक ही बात, दो निश्चित, जुड़े थे ही, पता लगना सुरू होगा, जुड़ गये तो उतके अब जब जय classes कि टूटे थे, जो टूटा पा तो कभी जुड़े गये, जो है ही नहीं, वो कभी मिलेग जो इस वकत नहीं है वो कभी नहीं होगा अगर परमात्मा इस वकत नहीं है तो कभी नहीं मिले आगा वो इस वकत ही जहां तुम बैठे हो आप उसी में बैठे हो तो पहले तो हम एक बात बहुत गहराई से यहां थोड़ी बेरी बात मान के चले थोड़ी पीनन के लिए कि हम जहां होने चाहिए हम हैं सिर्फ हमें उसका बुद्र नहीं हो रहा है तो ढूड़ना नहीं, दमाग नहीं लगाना, खोजना नहीं, केंदर तो होना है, जिर अपने केंदर में आना, सरलसी की दी है, हो सारे बसी हों कहीं, कि आप अब तीन दन क्या करेंगे, के आपको, आपकी स्वास, इतनी गहराई से लेना है, के ना भी आपको पता लगती है, आपको इधर का कोई पता ना लगती है, को जोगे सब जूटे सेंटा है, जो सब इलूजन पैदा करती है, बहुत सारी चीज़ें आशे ऐसे उपद्रम में डाल देते हूं, कि बहुत सारे अनभवों से लोग गुजर जाते हैं, खड़े वही देते हैं, समझाने के लिए या खेल खेलोने के लिए सब कुछ चीज ठीक है, लेकिन मूल चीज जो है ना आपकी नाभी केंद्र है, लेकिन नाभी के अंदर में जब तुम कृष्लाइज होगी, नाभी से तुमारी सब्सक्राइज हो जाएगी, क्योंकि नाभी से जैसे ही तुम जाते हो, तो तुम ब्रह्म नाड़ी से जुड़ जाते हो, और ब्रह्म नाड़ी जुड़ी हूई है परमात्मा से, ये दोनों आप संबंद जोड़ने का उसको शक्री करने का जो सही तरीका है, बहुत उपद्रब करने की जरूरत नहीं है। आप, आपकी नाभी के लिए संबंद बनाओ, संबंद ऐसा तो बने रहा हैं, तो आप क्या करोगें। सतत नाभी के प्रती तीन दिन करके देखो जी अभी आपको आख से देखना कम कर देगा क्योंकि आख ध्यान दोगे ज़्यादा तो आख चीज़ों को पकड़ेगी खुली बंद करने की जरुद्ने खुले में ही करो यह प्रयोग कानों का प्रयोग इन तीन दिनों में बहुत कम जैसे तुम्हें कोई चीज सुनाई नहीं दे रहे इस तरह जरू अच्छा ओके यह प्लक लगा दो कानों में तो इजी है अब आपको तीन दिन जो है ना सतत नाभी पर प्रयोग करना आप चमतकार देखें नी यहां हम और आप खटे हुए हैं साइद जो संजोग कुछ नहीं कहाने गड़ दे जीवन की जीवन की जो सतता है उसका हमें एहसास होने लगए और एक बार उसका एहसास सुरू हो जाए अगर तीन दिन तुमने यह प्रयोग किया और तुम्हें स्वादाना सुरू किया तो तुम डंडे मार के भी नहीं छो सुरू कि को डंडे भी मारेगा तो भी तुम भासनी हटो कि क्यों तुम्हें इतना अपुछा लगेगा तुमने संसार में ऐसी मठास कभी जानी नहीं जैसी मठास केंदर में बैठके आती है कस्तूरी कुंडल बस है बड़ा मज़ेदार खेहिए कि हम सब पता निक कहा ढू हुए है और जिसे और बिना उसके तुम जी नहीं सकते क्योंकि वह तुम्हारा सुभाव है अब डंबना जय है कि जो तुम्हारा सुभाव है वो तुम्हें खीच रहा है और जो तुम्हारी भ्रहुना है वो तुम्हें बाहर खीच रहे हैं तो दोनों के बीच में ऐसा होंग दिया है दोनों के बीच में बन्र करों इस दन्द को हमें मीट देगा और जी नड़ जाएगा रजिस दिन केंद्र कि मिठास कुंगई आपके केंद्र केंधर काषि दिन की मिठास आना सुरू हो गए और आप उसके प्रती जागरत होना सुरू हो जागरती यहां कहीं नहीं घड़ सकती है जागरती अगर घटेगी सबसे जाड़ा जो सबसे जीबंत केंदर है वो हमारा नाभी कहने है त्योंकि वो परमात्मा से जुड़ा हुए हम परमात्मा से जुड़े हुए हमें पता हो या ना हो इससे कोई फरक नहीं पड़ा आप जुड़े हुए ही हैं चाहे आपको पता हो चाहे ना हो सारे जीवन की धारा आपकी उसी धारा से चरब गए आप आप सांसे भी उसी की बज़े से ले रहा है, अगर उधर का जुड़ार तूड़ जाएगा तो सांसे भी उक्सीजन की सिलेंडर भी लगा दो तो भी कुछ नहीं होने वाला, लेकिन बुकर में छूड़ जाएगा, पूरा का पूरा, तो आदमी बदर क्या हो जाता है, तो उस आदी बात तो व्यक्ति मत मानो उर्जा हैं, और उर्जा, और उर्जा किसी केंदर से निकल रही है, और सारे खेल कर रही है, जिस केंदर से कर रही है, उस केंदर का हमें पता नहीं है, फिर चीज़ा हो रही है तो अनर्गर हो रही है, जिसका हमें बोद नहीं है, तो मित्र तो बड़ा सुन्दर सा स्वार इन तीन दुनों में हमें प्यदा करना है। जो आपके अंदर ब्राइबान हैं, उसमें कुछ जादा करने की जत्त नहीं है। तो सांस को आप नाभी से लेना सुरू करेंगे। तीन दिन आपको सांस को नाभी से ही लेना है। यह बार-बार छूड़ जाएगी। और देखिए, प्रशने जो होते हैं, जिसे पूछते हैं कि आज भी किसी का प्रशन आया था, और भी प्रशन आते हैं। मैं कितने ही कौशिस करूँ, पढ़ता भी हूँ, बोलता हूँ, जवाब देता हूँ प्रशनों के। तुम केंद्रते हैं नहीं हो तो प्रशन के जवाब का मदलब क्या रख लेगा। मैं जवाब दूँगा उतने चणके लिए वो उर्जा के आवेर में आपको बार समन में आ जाएगी। फोषो नशी अनशी बहुत जिवाब दिए लेकिन बैसे घर में कोचो अनशी फोचल देख वोच जीवन में नहीं उतर है और उत्तर तो वह हैं जीवन में उतर है। कितने सालंगे से वो शो ना उत्तर दिये, हम और आप सब सुन रहा हैं उत्तर हंके, सुनते हैं जब बढ़े मीठे लगते हैं बहुद बढ़िया लगते हैं, जिसे घर by के भार निकलते हैं, सब घाया बहुत तरह हम वह ही खड़े रहते हैं वो ही उपद्रा, वो ही पीडा, वो ही संसय, वो ही इर्षा, वो ही सारी चीज़ा फसी रहती है, क्योंकि कोई भी चीज काम में नहीं आती है, केंदर में जब तक आप नहीं आएंगे, तो मज़ा कुझे होगा कि आपके प्रस्नों का उत्तर आपसे नकलेगा, और जब तक प्रस्न का उत्तर खुद का खुद से नहीं निकलेगा, समाधान हो नहीं सकता, कितने ही साल आप कुछ भी करते दाओ, उठा पटा, समाधान निकलता है व्यक्ती का व्यक्ती से, जहां से प्रस्न प्यदा होगा है, ठीक उसी के पीछे उत्तर से रहता है, ठीक उस पहले हमारे पढ़ने के टायने के असे ही होता था, वो गड़ेत के पीछे कुछ उतर भी लखे होते हैं, तो हमारे हर प्रशन के हमें क्या है, एक तो धहरीय नहीं है, तो हमें किसी से पूछ लेना है, कितने सालों से पूछ रहे हैं, सालों हो गए, उसों को सुनते सुनते साल लेकिन किसी के पृष्ण का जवाब आज तक नहीं है, वो बेरंग खड़ा हुआ, वही के नहीं कड़े, इसका मतलब क्या है, कि कभी अपने पर सद्धकीन है, अपने को कभी टटोला नहीं, बद देखो, ओसो जैसे महापुरुष से हमारा जुड़ना हो गया, ये अद्बु कहानी हो गया, गजब की कहानी, इसका रहस जब खुलाएगा, जब तु सारजनम नाचते रहो, तो ऐसे जागृत ब्रक्ती से हमारा मिलना हो गया, हम उसके प्रह में पड़ गया, ये पाठ बहुत बढ़िया हो गया, बहुत सुन्दर पाठ हो गया, अब हम उस सक्त को हैं, जिस सक्त की देशना है उनकी, जो उनके बीन में है, तो वो वहा से नहीं आएगा, हमें क्यालबता, ओसों भी कृपा हो जाएगी, ऐसा हो जाएगा, ओसों की कृपा तो हो गया, उनने तुम्हें बुरा लिया, और उनने अपना लिया, आत्म साथ को लिया, काइड तो आप गुरु के घर्म में चले गए, जब हम गुरु को मिलते हैं, तो जो मैं कह रहा हूं कि आप परमात्मा के घर्म में होते हैं, गुरु के घर्म में हैं आप ऐसा तो आप बहुत ही एहसास करने लगोगा, फिर गुरु के घर्म का एहसास जिनको होने लगता है, उन्हें कि एहसास होने लगता है कि वो परमात्मा की घर्व में है, गुरु छूड़ जाता है और हम परमात्मा की घर्व में अन्भब बने लगते हैं, तो खेल तो पूरा का पूरा उन्हें आपकी पूरा खेल आपके हाथ में सोगती है, और 1760 तर्की में बताएं कितनी विधियां ज भी केथें और थीक सा समझ लेते हैं तो होता क्या? ना वी केदर खुलता आपका ना भी केदर ही खुलना और इतने प्रयास हो गये, अन्भब हो गया, बड़ी अच्छी बात हो गय को इतनी तीन दिन मेरी बात मान लुगा, कि तीन दिन आखों का अपयों का आपकों का पयो एसे सबहूंबasına, जब तुम ध्यान में के बैठो तुब ध्यान करे नstep पर समय हो जब तुम ध्यान करें ie और बाकी सुखने में, ढान में, भाका, उथ्यां में, चन्ने में नाभी को छोड़ना नहीं साथ दिन अगर जे नावी का प्रयोग किसी न ठीक सका लिए साथ दिन उसकी नावी प्रसद जान जाए ही है यहां आप तर्कीव सीख लेंगे तो देखो जितने प्रस्न दमागों उपज रहे हैं यह साथ दिन के अंदर अंदर सब प्रस्न बिदा हो जाए और आप खाली हो जाओ प्रस्नों से खाली हो जाओ तो तो तीन दन तो मैं आपके साथ हूं इसके बाद जब आप घर में जाओ तो उसको चार दिन और समाल कर रखना है ऐसे नहीं कि यहां से बैव तुरंद भूल जाना है कि इसका साथ दिन का साइकल होता है कोई भी चीज का साथ दिन का सा व हम तो जो सिवेर लगाते हैं। यहां रहते हो हुआ है। आप गाना हो वान्य आकाए है। भुत मनुल काम है। अप्रीप गार कि उमर हो गई है स्यशें इसांडनी। जे इस्तिती है तो हम उसे सुखार कर लेते हैं, उसको सुखार दें। लेकिन ये तीन दिनतों अपलब्ध हैं जो नई हैं, वह हम घर में समालेंगे। लेकिन जो हैं उनका हमें सदव व्योगपना। हम आपके साथ होंगे, आप हमारे साथ होंगे, बड़े मझे आएंगे बहुत मस्ती रहेंगे लेकिन आप सतत जागरों रहेंगे नाभी के प्रति नाभी के प्रति, जाग़ों। नाभी को जीओ जैसे ही आप कि नाभी से जुड़ेंगों आप भ्यक्ति नहीं होगा आपको भ्यक्ति मोद मिढ़ जाए गा को तक मेज बंड़को लगेगा जाती होई आप शमज्टी ऑने आप पास्चैरी करेंगे जो लोग नाभी अच्छे से जुड़ जाती है मौ पेल के साथ भी कि अपनी जीवन्तता को अनुह पड़ती है पोधों के साथ अपनी जीवन्तता को फिर आप हरित्र चाहर एक अपनी जीवन्तता को महाने को सब का कई एक ही हम सब कें अ ll. और हमारा सबका केंद्र परमात्मा उसका जोड ब्यक्ति की तरह लेते हैं तो नाभी से चलता है और नाभी जब आपकी खुले लगती है खुल जाती है तो आपको साफ पता लगता है कि परमात्मा के गर्म में आप धड़क रहे हैं आपकी धड़कन फिर यहां सहना सुरू हो जाती हैं यहां का पोछ फफ़तम होने लगता और इहांसा आपकी नाभी सारकर पताव हो जायेगा प्यास करना विचार के बाहर जा नहीं सकते हो, क्योंको बिचार के कैंदर पर बैठ के बाहर जाने जाना संभव नहीं है, बहुत मुस्कल है, क्योंको उसी कैंदर पर आप बैठे हो जहां से बिचारों का संचालन चल रहा, इस कैंदर से बिचार चलती है, यह कैंदर निखाल बहुत जाए आपके विचार विचार सब हो जाएंगे, आप भी खो जाएंगे, और बस ये खोने की गला सीखने, पाने की नहीं, ये सारे दूसरे केंदरों से हम पाने के चक्र में पढ़ जाते, कि हमें समाधी लग जाएगी, हम एलाइटेन हो जाएगे, हमें सिद्धिया मि जाएगी, पतानी क्या-क्या हो जाएगा, यह कंदर कम्रहें, हमने की बात विखें बिखेंद देंसा जाlikeYour फिसले कावकों सबसिता हो 상모 historia का भूष और तूम क知道 है कीशWestatha सब्सक्राइब लगता है िसली बिखेंड़ के लिखेंड़ के सकते हैं। जो होना तुम समझते हो, यह होना ऐसा नहीं खोगा, यह ना भी केदर में जाते हैं, यह खोना हो जाएगा, और जब तुम खोगे तो सच में होगे, और जब सच में होगे तो जिसे प्रेम कहते हैं, जिसे करुणा कहते हैं, जिसे बक्ती कहते हैं, जिसे ज्यान कहते हैं, आप में से घढ़ने लगेंगी, उतनने लगेंगी, क्योंकि आपका connection परमात्मा से जुड़ गया, तो पहले नाभी से जुड़ोगे तो गुरू से जुड़ेगा, आपको परमात्मा तो आप न देखा नहीं, गुरू को देखा उसकी बाणे को सुनी, तो पहले गुरू से ज तो तीन दिन तो हमें क्या करना है, नाभी का प्रयों यहां करना है, कि सतर, अभी भी मैं बात कर रहा हूं, तो आप तो शुरू हो जाए, आपको नाभी के अंदर पे ध्यान देना, शुरू कर देना, और फिर तीन दिन के बाद, चार दिन और करके देखो, साथ दिन में आ आपको एक स्वाद बनना सुरूर होगा, फिर मुझे कुछ कहने की जरूत नहीं है, फिर वो स्वाद आपको लोटा-लोटा लाएगा, आप पितने ही भागो, वो स्वाद आपको फिल ले आएगा, फिर नाभी प्याव में, फिर भूल जाओगे, वो स्वाद फिल लाएगा आ यहांदा बात करने का कुछ मतलब नहीं है और साइड मालक ने संजोग इठाला है और इस संजोग में हम साइड कुछ बात बना जाएगी हमारे जीवन में केकरित हो जाएगी सारी बात बन जाएगी िमयरें और कुछ में कोई इस बात में दो बारा सब्सक्राइब को ओर प्रस्म इसे ने अगर पूछना ऑगलों तो और अपन बात कर सकते हैं कितनी करो बात तो मुझे यह करना है सुनतां बात कर्ना है हाँ एक बात है तुम उर्जा हो और उर्जा ब्यक्ति की तरह मांदई गड़े में बंद्ध एगे और जैसे हिसे उस तो में उर्जा में बिस्पोट हो वह उर्जा महा उ्रू से जुप जाएगी तो ऐसा प्रियो में प्रियोंग दिंदन करेंगे और उसके लिए जितने ध्यान होते हैं, अब सारे ध्यान जो भी करें लिए आप यहां, चाहे नार्भ्रम करो चाहें, अब जिस सारे ध्यान उसी केंडर को जगाने के हैं, जिस सारे ध्यान वो तो हमारे सित्त को हमें धल ले आते हैं, काय देश है, सारे ध्यान जो भी दिये ह उनकी मूल देशना उसों की जो मूल देशना है वो कुछ पाना नहीं है खोना है जो इस दुनिया में पाने चलें दे वो बटब जाएगे और जो इस दुनिया में खोने को राजी होंगे वो सायद पाजाएगे उलटमासी हे पूरी की पूरीक खेल उल्टा होता है लेकिन लिख स्ञेर अीछ भासा यू बन की भासा जानता है खोने के बास क्या होगा? पतह नंहीं क्या होगा? लेकिन थेखो अधरन के लिए इस बात को रात में आप सो जाते हैं तो खो जाते हैं आप और खो जाते हैं उस से अगले दिन के जीने के लाइख हो जाते हैं एक दिन के जीने के लाइख हो जाते हैं अगर आप खोएं नहीं तो आपकी क्या हालत हो जाएंगे तीन दिन अगर नीम ना आए तो पागल हो जाएंगे क्योंको मिलता होने से है, होने से तो थकान है, अगर होने से मिलता तो रात के थक्यों जाता है आदम, साम को जाते हो जाते है, थकान भारी हो जाती है, क्योंको जी होने की प्रक्रिया है, पूरी की पूरी, होने की प्रक्रिया अंत में क्या देती है, एक थकान, आप कुछ भी होना चाहो एक ठकान होगी परनाम में ठकान हो गए और इससे ज्यादा कुछ नहीं हो तो प्रकृटी ने एक अजबुत खेल खेला है कि तुम्हें सुला देती है खो देती है तुम खो जाते हो ऐसा आयोजन है प्रकृटी का और नीद में खोने का इतना मज़ा है कि दिन भर फिर होने के मज़े लिते रहते हैं अगर आप सुन्न में खो जाएंगे तो कितना होने का मज़ा होगा होने की बात करो होने कई आनंद मिलो तो फिर कुछ बड़ा ही होने की करो परमात्मा होने की करो इससे नीची कायब करो तो जब खो जाओगे त तो परमात्मा हो जाओ, सब कुछ हो जाओ, तो जिस तरह से नीन में खौने का आनंद है, उस तरह से सुन्ह का खौने का, जब भी कभी किसी साधत को खौने का इस पे साजा है, खो ही जाना, कि उस से सुन्दर कोई घटना नहीं होती, धर्म की दुमिया में इस से अच्छा अर्भब नहीं होता, कि आपको आगे से खौने की खाई खुल जाती है, और उसमें आप डूबते लिए राजी हो जाती है, डूबते डूबते आप पूरे मिट जाती है, ये समय लग रहा है, और असुद्धाएं हो रही हैं, क्योंकि हम कहीं ना कहीं कुछ पाना चाहती है और इस तरह से कभी कोई आदमी कभी पा नहीं सकता है, क्योंकि मैंने उधारन दिया, कि जो जो तुमने मांगा दिन भर में, अगर वो सब और हो जाता तो तो तुमारी क्या गत होती है, जो जो दिन भर में तुम और मांगते रहे तो जो नहीं हुआ, अगर वो भी हो जाता तो तुम कितने ठकते दुफ्यर में गर जाते हैं तुम रात होने नहीं देते हैं ऐसी हालत हो जाती तुमारे वो तो प्रकर्टी क्या करती जित्ता तुम से बर्दास होता होता होने देती है तुमको बाकि वो होने नहीं देती प्रकर्टी बचा कर रखती है कि अगर जो तो म enquہ में वो सब मुल गया होता, तो फ़र तो तुम आठ से लगता, दस से लगता कि गिल जाओ विस्तर दो अभी इस इस्तिती हो जाती fashanku क्या होता है, हम इतने होते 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 चले तुम हो गये हymip अब होने से मिला ग्या और कभी सोचया आदमी कि होने से मिलना कुछ भी होने से सिवा ठकान के और कुछ नहीं आएगा हाथ में अब ठक जाओ ना होने की बाद ढूरने लगो कि कहीं जिर जाएं सू जाएं हम खो जाएं भगवान से भीक मांगोगे कि हम सो जाएं ऐसी इस्तिती हो जाती है कई लोगो कि हमें नींद कैसे आजाएं तो दुनिया बर को बद्रब करने लगते हैं सोने के लिए तो यह तो सूत्र की बात कर रहा हूं अगर तुम उसनक होगे तो फिर कितना बिस्राम होगा तुमारे ज बनकर आओंगे तो उसमें प्रेम होगा करणा होगी मैत्री होगी आनंद होगा सब कुछ होगा लेकिन सब कुछ-कुछ अलग तरह सब तो तुम जैसे हो रहोगे ऐसे ही लेकिन तुमारे गुर्धर बदर जाएंगे पूरे को अभी जो चीजे हैं हमारे होने में वो क्रोध है लोग है और चीजें और यह चीजें सब क्या टती है और जब आप सुन्हें से उतर उत्रें होगे फिर भी कोई कई जाता नहीं होता तो है कि आप उतने ही सकते हैं जितना परमात्मा सकते हैं आप कहीं जाते नहीं आप होते हैं बस आपका होने का डंग बदल जाता पूरा का पूरा तो आपके चलने में, आपके उठने में, आपकी आँख में प्रेम का खेल होगा, आप देखोंगे तो प्रेम से दिखोंगे, बात करोंगे तो प्रेम से करोंगे, किसी पत्ते को छुओगे, किस दिने प्रेम से छुओगे, आप देखोंगे, ये संसार इना सुदर है, इस संस आधा मुका था कि तुमने कुछ होके देख लिया अब इस से ठखके जो तुम असली हो वो होना है और वो जो असली हो वो मिटके होगा जैसे विस्राम तुम्हे आता है दीन में गहरी जाके सपने मुट जाती है और तुम नए खड़े हो जाते हो पूरे के पूरे और इस सुन्ह में जब तुम दूबोगे तो बिलकुल नए हो जाओ और बिलकुल नए हो बगार को बोर नया कुछ एसा है जो रोज रोज नया होता है रोज रोज पैदा हो गया ऐसा लगेदा कि आप आज के दिन पैदा हो यह आतीज बतीव की सब बात है फाल तुक ही हो जा कि दर की बाते पर फुरसते नहीं होगी आपको इतना आनन में जी होगे मस्ती में जी होगे तो अभी तीन दन हमारे पास इस सूत्र को जीने के हैं तो आप लोग सुरू करें मैं आपके साथ हूं आप मेरे साथ हैं बढ़िया बंदा बहेदी बहुत आनम रहेगा और हम सब देरे प्रध्यान के लिए मिलते हैं और आपने मेरी बाते साथ हैं उसके दन नवाज देते हैं मजे है पुष़ एपी पुष़ एपी बचुष़ एपी पुष़ एपी खुष़ एपी लेग्ट